आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और बिना फ्राई के हुए समोसे की रेसिपी बनाना बहुत आसान है आज समोसे का टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा तो चलिए आज की मज़ेदार समोसे की रेसिपी को शुरू करते हैं समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल में एक कप मैदा ले लेंगे और इसमें डाल देंगे एक चमज घी आधी छोटी चमज नमक डाल दे और इसके बाद इन तीनों को अच्छे से मिला दे अब हम इसमें पानी डालके इसका एक कड़ा डो बना लेंगे ध्यान रहे समोसे का जो डो है वो soft नहीं रखे थोड़ा कड़ा गुंदे अब हम इसे ढख के 10 मिनट के लिए रख देंगे तब तक हमालू का मसाला बना लेते हैं तो एक microwave से बोल में हम 3 चमस तेल डाल देंगे और इसके साथ 1 चोटा चमस जीरा डाल देंगे अब हम इसे microwave कर लेंगे तो यहाँ पे 3 मिनट के लिए इसे microwave करना है आज की इस समोसे को हम LG charcoal healthy oven में bake करेंगे इसमें है charcoal lightning heater technology इसमें 30 recipes का healthy hot auto cook menu है और यह product made in India है तो यहाँ पे microwave oven को open करेंगे उसमें ये वोल रख देंगे और उसके बाद 3 मिनट का microwave mode लगा देंगे जैसे ही timer खतम होगा हम microwave को open करेंगे और इसके बाद ये वोल यो है वो microwave से निकाल देंगे अब हम इसमें डाल देंगे आलू तो दो उबले हुए आलू को mash करके इसमें डाल दे और इसके साथ हम इसमें डाल देंगे एक छोटा जमच अद्रक और हरी मिर्च का paste इसके बाद हम इसमें स्वात के अनुसार नमक डाल देंगे डेर छोटे जमच आमचूर का पाउडर डाल देंगे एक छोटा जमच लाल मिर्च का पाउडर और इसके साथ हम आधा कप उबला हुआ हरामटर डाल देंगे धन्या पत्तर डाल दे और इसके बाद हम इन सब को अच्छे से मिला देंगे तो ये हमारा आलो का मसाला जो है वो रेडी हो गया है लेकिन अभी हमें इसे पकाना है तो हम इसे माइक्रोविब अवन में तीन मिनट का टाइमर लगा के पका लेंगे तो यहाँ पर मैंने इसे माइक्रोविब में तीन मिनट का टाइमर लगा दिया है टाइमर खतम होते ही हम इसे निकाल लेंगे और इस मसाले को हम ठंडा कर लेंगे तो ये हमारा आलो का मसाला जो है वो बन गया है अब हम इसे ठंडा हो जाने देंगे उसके बाद समोसे के अंदर स्टफ करेंगे मसाला अगर गर्म रहे तो कभी भी आप स्टफ नहीं करें तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम समोसे की शीट बना लेते हैं तो यह हमारा डो जो है वो अच्छे से सेट हो गया है तब हम इसकी medium size की लोई बना लेंगे और उसके बाद इसे रोल कर लेंगे तो यहाँ पे लोई आपको इतनी बड़ी रखनी है सूखा मैदा लगा के हम इसे रोल कर लेंगे आप इसे oval shape में रोल करें ताकि जब हम इसे cut क हिस्सा ऐसे लेके आपको इसे ऐसे fold करना है यह देखे एक साइड ले थोड़ा सा पानी लगाए और दूसरा साइड उसके उपर चिपका दें तो यह हमारा समूसे का कोन जो है वो बन के तयार है अब हम इसके center में जो stuffing हमने बना के रखिया वो रख देंगे यह देखे तो यहां पे किनारों पे हम पानी लगा कि इसे ऐसे बन कर देंगे तो यह हमारा समूसा बन के तयार है सेम तरीके से हम बाकी के समूसे को बना लेंगे अब हम इस समूसे के ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे तो यहां पे brushing कर दी मैंने तो अब हम इसे बेक कर लेंगे तो ब recipe manual में process है वो mode select करके हम पहले इसे pre-hit कर लेंगे जैसे ये pre-hit हो जाएगा हम ये baking tray को निकालेंगे और इसके ऊपर ये समोसा रख देंगे अब हम इसे वापस microwave oven में रख देंगे और इसके बाद इसे bake कर लेंगे तो यहाँ पर इसे बन करके start का button प्रेस कर दें जैसे ये एक समोसे को पलटके और इसे higher rack पे रख देंगे तो यहाँ पर थोड़ा से oil लगा दे अब हम lower rack हटा के higher rack रख देंगे और इसके बाद ये tray रख देंगे microwave oven को बंद करें और इसके बाद start का button प्रेस करें जैसे ही timer खतम हो जाएगा हम इसे निकाल लेंगे और यह हमारा समोसा जो है वो बन के तियार है यह आप देख सकते है कलर बहुत ही बढ़ी आया और इतम perfectly bake हुआ है तो हम इसे तीकी हरी चटनी के साथ और टमाटो की चप के जरूर ट्राइ करें और ऐसे ही healthy recipes के लिए LG India की website विजिट करें जिसका link description box में है